दोस्तों आपका बजट है बीस हजार, तो दिल थाम के इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखो, क्योंकि भाई बीस हजार के अंदर इंडियन ब्रांड एक ऐसा स्मार्टफोन मार्केट में लॉन्च करने जा रहा है जो कि भाई मार्केट में चाहे चाइनीज ब्रांड चाहे नॉन चाइनीज ब्रांड हर कंपनी को जबरदस्त टक्कर देने वाला है, क्योंकि फीचर्स भाई फुल्ली लोडेड आ रहा है, साथ में डिजाइन भी आपको काफी अच्छा मिलेगा और ग्लास बैक के साथ आ रहा है। मतलब ऐसा डिजाइन ना इससे पहले मतलब मार्केट में इस बजट में हमें देखने को नहीं मिला था जो फीचर्स के साथ आ रहा है। सब कुछ बताऊंगा आज के इस वीडियो में, उससे पहले लाइक का टारगेट रखते हैं भाई सात सौ कंप्लीट करवा दो। तो भाइयों जो इंडियन ब्रांड की बात कर रहा हूं वो है भाई लावा। लास्ट ईयर लावा ने इंडिया पे अग्नि 5G को लॉन्च किया था, अब उसका सक्सेसर मार्केट में लॉन्च करने जा रहा है दोस्तों lava agni 2 5G। और इस बार दोस्तों जो फीचर्स मिलेगा वो तो भाई लाजवाब होगा, लेकिन इस बार डिजाइन भी काफी चेंज किया है, जैसे कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हो। सबसे पहले इसका डिजाइन में ध्यान दो दोस्तों, आपको राउंड सर्कल में यहाँ पर कैमरा पैनल देखने को मिलेगा, जहां पर क्वाड कैमरा होगा। मतलब इस बजट में अभी ज्यादातर जो फोन आता है ना वो भाई ट्रिपल रियर कैमरा के साथ आता है, लेकिन यहाँ पर आपको चार चार सेंसर भाई बैक साइड में देखने को मिलेगा, एलईडी लाइट भी मिल जाएगा और राउंड सर्कल में होगा। मतलब लावा भाई पहली बार एक नया चीज मतलब ट्राई किया है, लेकिन इसका डिजाइन कुछ मिलता जुलता हॉनर के जैसा लगता है। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग चीज क्या है पता है, यहाँ पर दोस्तों जो बैक पैनल यूज किया जाएगा, सुनने में आ रहा है कि यहाँ पर ग्लास बैक पैनल मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले लावा ने ब्लेज सीरीज में भाई ग्लास देना स्टार्ट किया था, अब अग्नि सीरीज में भी आपको मतलब ग्लास बैक पैनल देखने को मिलेगा और ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट बन जाता है भाई। इस बजट में एक भी ऐसा स्मार्टफोन नहीं है जो कि भाई 5G के साथ ग्लास बैक पैनल के साथ आता है। तो इंडिया पे ये पहला स्मार्टफोन होगा बीस हजार के अंदर जो कि ग्लास बैक पैनल के साथ आएगा 2023 में। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर फ्रंट भी काफी तगड़ा होगा, क्योंकि फ्रंट में आपको पंच होल डिस्प्ले मिलेगा, लेकिन जो पंच होल डिस्प्ले होगा वो भाई कर्व डिस्प्ले होगा और एमोलेड रहेगा, फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ कर्व एमोलेड डिस्प्ले आपको यहाँ पर मतलब फ्रंट में देखने को मिलेगा। तो एक्चुअली में यहाँ पर डिजाइन तो भाई नेक्स्ट लेवल का होगा और साथ ही साथ भाई डिस्प्ले भी काफी बढ़िया होने वाला है। मैं सोच रहा हूँ भाई इस फोन को मेरा प्राइमरी फोन बना लूं, क्योंकि भाई बीस हजार के अंदर मार्केट में जितना भी फोन है ना भाई कुछ खास अच्छा नहीं है। मुझे लगता है ये फोन सबसे बेस्ट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर एमोलेड डिस्प्ले के साथ भाई 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी दिया जा रहा है। मतलब किसी भी तरह का कॉम्प्रोमाइज यहाँ पर आपको डिस्प्ले में नहीं करना पड़ेगा, यानी डिस्प्ले तो लाजवाब होगा दोस्तों। साथ ही साथ और एक चीज मैं बता दूं गाइस, यहाँ पर जो चिपसेट को यूज किया जा रहा है ना, ये भी एक नया चिपसेट है। इससे पहले इंडिया पे किसी भी स्मार्टफोन में आपको देखने को नहीं मिला था। मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050, और ये चिपसेट दोस्तों काफी पावरफुल चिपसेट है। अगर आप गेम खेलोगे आराम से मतलब स्मूथ एक्सपीरियंस निकाल के देगा। अगर आप सोच रहे हो भाई ये वाला चिपसेट मतलब किसका जैसा है, तो भाई डायमेंसिटी 1080 जो भाई पच्चीस हजार में आपको रियलमी और रेडमी देता है, वो भाई आपको बीस हजार के अंदर यहाँ पर लावा देगा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जो कैमरा होगा बैक साइड में वो क्वाड कैमरा होगा, जैसे कि मैंने बताया, जहां पर मेन सेंसर भाई पचास यानी फिफ्टी मेगा होगा। और एक चीज बताना भूल गया भाई, डिस्प्ले में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिलेगा, जो कि भाई लीक्स होकर निकला है अभी। तो भाई अगर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है कर्व के साथ ना, तो मार्केट में भाई ये आग लगा देगा। मैं इसीलिए कह रहा हूं कि मैं इसको प्राइमरी फोन बनाना चाहता हूं, मैं इसको यूज करना चाहता हूं। फिलहाल मैं इस फोन का भाई लॉन्च का वेट कर रहा हूं, जब लॉन्च होगा तो इसका अनबॉक्सिंग भी मेरे चैनल पे डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जो रैम और इंटरनल स्टोरेज मिलेगा ना, आठ जीबी का रैम मिलेगा दोस्तों और आठ जीबी का वर्चुअल रैम, कुल मिला के आपको सोलह जीबी का रैम मिल जाता है। दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा, साथ में बेस वेरिएंट शायद आठ एक सौ अट्ठाईस देखने को मिल सकता है। मतलब रैम और रोम में भाई कोई कमियां यहां पर देखने को नहीं मिलेगा। एंड्रॉइड थर्टीन के साथ आएगा दोस्तों, जो कि भाई क्लीन यूआई रहेगा। लावा हर फोन में क्लीन यूआई देता है, तो इस फोन में भी आपको क्लीन यूआई देखने को मिल जाएगा, नो ब्लोटवेयर नो एड, और साथ में लेटेस्ट वर्जन भी आपको देखने को मिल जाएगा। और बैटरी की बात करें तो यहाँ पर आपको पांच हजार मिली एम्पियर का बैटरी मिल सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है। बट फर्स्ट चार्जिंग के बारे में कोई अपडेट अभी तक निकला नहीं है, लेकिन डेफिनेटली यहाँ पर फर्स्ट चार्जिंग भी आपको मिलने वाला है। ओवरऑल दोस्तों ये कंप्लीट पैकेज है दोस्तों। और अभी जो प्राइस निकल के आया है लीक्स होके उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे यानी बीस हजार में इस फोन को इंडिया पे लॉन्च किया जा रहा है दोस्तों, जिसका टीजर भाई मतलब आ चुका है। शायद एक हफ्ते के आसपास इसको इंडिया पे लॉन्च किया जाएगा और जिस दिन लॉन्च होगा उसी दिन उसका अनबॉक्सिंग आपको इस चैनल पे डेफिनेटली देखने को मिलेगा। और सच बताओ दोस्तों, अगर ये फोन बीस हजार के अंदर आ जाता है, जो फीचर्स मैंने आपको बताया ये सारे फीचर्स अगर आपको मिल जाता है तो ये phone one of the best five G phone हो जाएगा बीस हजार के अंदर। और इसको मैं अपना प्राइमरी फोन भी बनाना चाहूंगा, क्योंकि यहाँ पर एक्चुअली मैं डिजाइन के साथ ग्लास बैक पैनल और जो चिपसेट और जो डिस्प्ले दिया जा रहा है ना, मैं सच में इस फोन का भाई काफी मतलब बेसब्री से इंतजार कर रहा हूं। लेकिन आप लोग कितना एक्साइटेड हो भाई इस फोन का अनबॉक्सिंग देखने के लिए, कमेंट बॉक्स में जाओ और कमेंट बॉक्स में भर दो भाई। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अनबॉक्सिंग आपको इस चैनल पे मिलेगा। बाकी मैं मिलता हूं आपको अगला कोई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।